आगामी लोकसभा चुनाव से कुछ महीने पहले कांग्रेस ने शनिवार को संगठन में बड़ा फेरबदल किया। कांग्रेस अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे ने अपनी टीम में 12 महासचिवों और 12 प्रदेश प्रभारियों की नियुक्ति की है। इनमें दो ऐसे नाम हैं, जिन पर सबकी नजरें हैं। पहला कांग्रेस महासचिव प्रियंका गांधी वाड्रा, जिन्हें उत्तर प्रदेश से हटा दिया गया है। दूसरा नाम राजस्थान के पूर्व डिप्टी सीएम Sachin Pilot का है। राजस्थान के हालिया विधानसभा चुनाव में करारी हार के बाद माना जा रहा था कि पायलट को कांग्रेस आलाकमान बड़ी ज़िम्मेदारी दे सकता है। उन्हें या तो राजस्थान कांग्रेस का वापस से अध्यक्ष बनाया जा सकता है या फिर नेता प्रतिपक्ष की ज़िम्मेदारी दी जा सकती है। लेकिन नए फेरबदल में Sachin Pilot को राजस्थान से ही लगभग बाहर कर दिया गया। उन्हें छत्तीसगढ़ का प्रभारी बनाया गया है। पायलट जैसे युवा और लोकप्रिय चेहरे को राजस्थान से बाहर निकाले जाने के कई मायने निकाले जा रहे हैं। करारी हार के बाद भी भारी पड़ गए गहलोत राजस्थान समेत पाँच राज्यों के विधानसभा चुनाव में कांग्रेस ने चार राज्य गंवा दिए। इसमें से तीन हिंदी हार्टलैंड वाले राज्य हैं। राजस्थान में अपनी योजनाओं के बल पर अपनी वापसी का दम भर रहे Ashok Gehlot को उस समय झटका लगा, जब कांग्रेस महज उनहत्तर सीटों पर ही सिमट कर रह गई। इसके बाद यह साफ था कि Ashok Gehlot पर हार का ठीकरा फूटेगा और अब शायद ही उनकी कांग्रेस में अधिक चल सके, लेकिन संगठन के हालिया फेरबदल से साफ है कि राजस्थान को लेकर गहलोत की काफी चली है। Sachin Pilot, जिनका विवाद Ashok Gehlot के साथ काफी लंबे समय से है, उन्हें राजस्थान से ही बाहर कर दिया गया। गहलोत अतीत में कह चुके हैं कि पायलट राजस्थान के मुख्यमंत्री कभी नहीं बन सकते, जबकि राजस्थान की युवा जनता पायलट को मुख्यमंत्री की रेस में मानती रही है। उनकी लोकप्रियता गाहे गाहे तमाम सर्वों में सामने आती रही है। अब जब Sachin Pilot को छत्तीसगढ़ का प्रभारी बनाया गया है तो साफ है कि गहलोत जो पायलट को राजस्थान की राजनीति से दूर करना चाहते थे, वह अब हो गया है। पूर्व डिप्टी सीएम Sachin Pilot के बारे में विधानसभा चुनाव के नतीजों के बाद से ही अटकलें लग रही थीं कि अब कांग्रेस की ओर से उन्हें पूरी तरह से राजस्थान में पार्टी की कमान सौंप दी जाएगी। लोकप्रिय चेहरा होने की वजह से पार्टी को फायदा भी हो सकता था। अब लोकसभा चुनाव भी महज कुछ ही महीनों के बाद होने हैं। ऐसे में Sachin Pilot दोबारा युवा जनता को साथ लाकर कांग्रेस को कुछ वापसी जरूर करवा सकते थे। पिछली बार 2019 लोकसभा चुनाव में राजस्थान में बीजेपी ने शानदार प्रदर्शन करते हुए सभी 25 सीटों पर जीत दर्ज की थी। इस बार कांग्रेस को यदि बेहतर प्रदर्शन करना था तो उसे उत्तर भारत और हिंदी हार्टलैंड के राज्यों में जरूर सीटों की संख्या को बढ़ाना होगा। ऐसे में यदि पायलट को राजस्थान में ही रखकर पार्टी को जितवाने की जिम्मेदारी दी जाती तो यकीनन कांग्रेस को फायदा होता।
लेकिन उन्हें छत्तीसगढ़ भेजना कहीं कांग्रेस को आगामी लोकसभा चुनाव में भारी न पड़ जाए। राजस्थान में पायलट को गुर्जर समाज का बड़ा नेता माना जाता है। पायलट को एक तरफा गुर्जर मतदाताओं के वोट मिलते रहे हैं, लेकिन इस विधानसभा चुनाव में ये वोट कांग्रेस को न जाकर बीजेपी की ओर गए। दरअसल राजस्थान में दौसा, अलवर, बूंदी, भरतपुर, सवाई माधोपुर, टोंक समेत कई जिलों में गुर्जर मतदाताओं की संख्या काफी अधिक है। पिछले विधानसभा चुनाव में इन गुर्जर सीटों पर कांग्रेस को शानदार सफलता मिली थी और 29 सीटों पर कब्जा जमाया था, लेकिन इस बार पार्टी की 10 सीटें कम हो गईं। यानी कि 2023 के विधानसभा चुनाव में कांग्रेस को गुर्जर इलाकों की 19 सीटों पर ही जीत मिल सकी। राजनीतिक एक्सपर्ट्स मानते हैं कि Sachin Pilot के रहते हुए गुर्जरों का वोट बैंक कांग्रेस से खिसककर बीजेपी की ओर चला जाना बड़ा झटका है। यह भी एक वजह मानी जा रही है कि पायलट को राजस्थान से निकालकर छत्तीसगढ़ की कमान सौंपी गई।